दोस्तों स्वागत करता हूँ आज की इस धमाकेदर वीडियो में टेबल के उपर जैसे कि आप देख रहे हो स्कॉच विस्की की बॉटल पड़ी हुई है यहाँ पे मैंने एक पानी से बरा हुआ गिलास रखा हुआ है एक चिल्ड सोडा रखा हुआ है जूस की बॉटल पर रखी है लिम्का धमजब यहाँ पर पढ़ी है और आइस क्यूब्स मैंने यहाँ पर रखे हैं एक क्वॉस्चन लोग मुझसे बार बार पूछते हैं कि सर क्या हम अपनी विस्की को पानी के साथ पीएं क्या हम उसको सोड़े के साथ पीएं क्या हम उसको नीड पीएं या फिर उसमें आइस क्यूब्स डालके सॉफ्ट डिंग के साथ की हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बेस्ट वे क्या है जिससे आप अपनी स्कॉच विस्की का पूरा मज़ा ले सकते हो। दोस्तों वीडियो काफी जादा इंट्रस्टिंग होगी और काफी जादा मज़ेदार होगी तो प्लीज इसे एंट तक देखिए और अपने दोस्तों के साथ इसे जरूर शेयर कीजिए। हाँ जी किद्दा दोस्तों आज इस टेपल पे तकरीबन हर एक वो चीज पड़ी है जो लोग अपनी ड्रिंक पे मिक्स करके पीते हैं यहाँ पे टेबल पे मेरी स्कॉच विस्की पड़ी है जिसको आज मैं इस वीडियो में यूज करूँगा मेरी वन ओफ दी फेवरेट स्कॉच है ब्लैक लेवल का मैं इस वीडियो में यूज करूँगा यहाँ पे टेबल पे जैसे कि आप देख रहे हो थम्स अप की बाट आज मैंने टेबल पे रखी है लेकिन मैं इस में से कुछ ऐसी चीज़े हैं जिनको बिलकुल अवाइड कर दूँगा जो कि आपकी ड्रिंक को बिलकुल बेकार बना देंगे वो कौन सी चीज़े हैं और क्या वो बेस्ट वे है जिससे आप अपनी ड्रिंक का पूरा मज़ा ले हूं उसके बाद आगे बाते करते हैं कि क्या चीज़ हमें इसमें मिलानी चाहिए यह फटा-फट से अपनी स्कॉच विस्की को ग्लास में पोर करते हैं मैं यूज कर रहा हूं ब्लैक लेवल का क्योंकि मेरी वान ओफ दी फेवरेट स्कॉच है इसको ग्लास में पोर दोस्तों पैग मेजर का मैं इसलिए यूज दें करता क्योंकि यूजली मैं घर पे भी उसको कभी मेजर करके नहीं डालता और मुझे लगता है कि लोग अपने घर पे कोई रेर ही होगा जो पैग मेजर का यूज करता होगा अल्मोस्ट इतनी ही ड्रिंक मैं अपने घर पे लेता हूँ जितनी मैंने आज गलास में डाली है नियर अबाउट 40-45 एमल या फिर 50 एमल के आसपास ये ड्रिंक होगी ये अभी बिलकुल रो है कहने का मतलब ये बिलकुल नीट है मैंने अभी इसमें कोई भी चीज नहीं मिला दोस्तो कई लोग अब पूछते हैं कि क्या हम अपनी विस्की को नीट पी सकते हैं जैसे कि ये नीट विस्की है नीट का मतलब होता है कि उसमें कोई भी चीज मिलाई ना गई हो नहीं उसमें आईस डाली गई हो नहीं उसमें पानी मिलाया गया हो नहीं उसमें कोई और ची cities का 35 degree से उपर weather होता है mostly 40 degree भी चला जाता है 42 degree भी चला जाता है तो ऐसे weather में मैं आपको suggest नहीं करूँगा कि आप अपनी drink को बिलकुल neat पियो, हलाकि पी सकते हैं ये black label को मैं easily neat पी सकता हूँ लेकिन यहाँ पे जो weather है ये इतना जादा suitable नहीं है, नीट पीने के लिए और नीट पीने के लिए आपको काफी जादा time की जुरूरत है ये नहीं है कि ये 40-50 ml में अभी ऐसे ही पी के चला जाऊँगा, नहीं भई इस से हमारे health पे काफी जादा issue आ सकता है हमारे liver पे काफी जादा load पढ़ सकता है, तो नीट पीने के लिए एक तो आपको आदा घंटा या फिर एक घंटे का आपको time चाहिए एक drink के लिए जो कि हम में से किसी के पास इतना time नहीं होता कि एक drink लेके आदा एक घंटा हम बैठे रहे हैं और चुस्कियां लेके पीते रहे हैं, हो सकता है अगर हम vocations पे जाए, अगर हम कहीं hill station पे जाए जहां पे weather enjoy कर रहे हूँ और वहाँ पे हम चुस्कियां लेके नीट पी सकते हैं, और वहाँ पे आप weather भी suitable होता है आप पी भी सकते हो, तो यह मैं अपनी drink में यह soft drinks को add करना चाहिए इससे क्या taste बनता है दोस्तों यहां पे table पे मैंने यह thumbs up की bottle भी रखी हुई है यह juice की bottle भी मैंने रखी हुई है कई लोग juice डालके अपनी drink में पीते हैं कई लोग soft drink डालके पीते हैं तो मैं आपको suggest करूँगा कि आप इन चीज़ों को मत add करो जी हां इन में highly sugar होती है काफी जादा sugar इन में मिलाई जाती है जिस वज़ा से आपकी body में जो sugar levels हैं काफी जादा बढ़ जाएंगे और जिन लोगों को diabetes है वो तो भाई बिलकुल भी इन चीज़ों से दूर हो एक तो ये आपकी जो drink है उसका taste बिलकुल different कर देते हैं आपकी scotch का जो असली taste है जो असली मज़ा है वो आपको बिलकुल भी नहीं आएगा दूसरी बात इन में काफी जादा sugar होती है और आपकी health के लिए ये बिलकुल भी अच्छी बात नहीं है कि आप इनको mix करके पी हो फिर भी अगर आपका मन करता है कि आप soft drink डाल के पीना चाते हो तो advisable यही है कि 15 दिन में या फिर 10 दिन में आप एक बार पी सकते हो जादा आप मत पीना जादा इन चीजों से दूर ही रहना तो मेरे हिसाब से ये जो soft drinks हैं आइस क्यूब्स की सोडे की और पानी की क्या हमें इन में से क्या चीज मिलानी चाहिए कि हमारी जो drink है बिल्कुल हमें एक perfect taste दे वैसे तो आप अपनी drink में ice cubes डाल सकते हो चलिए थोड़ी सी ice cubes अपने मैं drink में डालता हूँ दोस्तों मैंने अपनी drink में ice cubes डाल दिये हैं इसको कहते हैं on the rocks जिसमें आपको सिरफ आपकी drink हो आपकी whiskey आपकी जो भी alcohol है वो चीज हो और साथ में सिरफ उसमें ice cubes हो जी है यह आप इसकी आवाज सुन रहे हो यह बिल्कुल सिरफ ice cubes हैं और इसमें whiskey है स्कॉच है तो इसको बोलते हैं on the rocks कई लोग इसको पीना भी पसंद करते हैं चलिए इसका एक बार taste करके देखते हैं वैसे usually मैं इसको जादा नहीं पीता और मैं जादा prefer भी नहीं करता है reason क्या है यह मैं अभी आपके साथ share करता हूँ तो दोस्तों इसमें main reason यह है कि on the rocks में ice इतनी जादा हम अपनी drink में डाल लेते हैं कि जो drink का actual flavor है ना जो actual taste है वो बिलकुल भी नहीं आता जैसे कि आप देख रहे हो यह glass यहां से कितना जादा chilled हो गया है कितना जादा यह ठंडा हो गया है यही वज़या है हमारी जो whisky है हमारी जो scotch है उसका temperature इतना जादा down हो जाता है कि उसका actual taste हमें नहीं मिलता लेकिन फिर भी अगर आप कभी-कभी इसको पीना चाते हो कभी-कभी अपना mood chair up करना जाते हो तो आप on the rocks drink पी सकते हो लेकिन यह मेरी drink नहीं है मैं अपनी drink को ऐसे नहीं पीता तो यह तो थी बात on the rocks की अब दो चीज़ें हमारे पास रहगी है एक तो soda और एक पानी जो की दोनों चीज़ें काफी जादा important है तो चलिए दोस्तों अब मैं best way आपको बताता हूँ जिससे आप अपनी स्कॉच विस्की को असानी से enjoy कर सकते हो सबसे बहतरीन तरीका स्कॉच पीने का होता है कि जितनी आपने स्कॉच डाली है मान लो कि इसमें 40 या 50 ml स्कॉच है उतना ही मैं इसमें पानी डालू दोस्तों जितनी मेरी स्कॉच थी उतना ही मैंने इसमें पानी मिला दिया है perfect drink ये अपनी बनगी है इसमें क्या होता है कि हमारे जो actual flavors हैं जो विस्की के जो स्कॉच के वो हमें मिलेंगे एक तो drink dilute भी हो जाती है और उसका टेस्ट भी काफी अच्छा बन जाता है तो चलिए एक इसका sip लेके देखते है बहुत बढ़िया टेस्ट आ रहा है बहुत अच्छा इसमें एक मैं बोलूँगा जो इसके actual flavors है वनीला हो गया, स्मोक हो गया, पीटीनेस हो गया वो काफी अच्छा टेस्ट इसमें आ रहा है लेकिन भई ये मेरी type की drink है लेकिन अब कई लोग इसे hard मानेंगे क्योंकि सबी लोग इतनी जादा strong नहीं पीते वो जादा dilute करके पीते हैं तो आप क्या कर सकते हो इसमें थोड़ा सा पानी और मिला सकते हो इसको थोड़ा settle down कर सकते हो या फिर इसको top up कर सकते हो सोड़े के साथ इसमें आप थोड़ा सा सोड़ा मिलाइए दोस्तो जो लोग जादा strong drink नहीं पी सकते अपनी drink में आप पानी के साथ साथ सोड़ा भी add कर सकते हो वैसे तो इसमें पहले सोड़ा जाना चाहिए था उसके बाद पानी लेकिन मैं पहले औरेड़ी पानी मिला चुका था तो आप अपनी drink को ऐसे भी बना सकते हो इसके साथ होगा क्या एक तो आपकी drink में पंच आ जाएगा वो पंचीनेस आ जाएगी सोड़े के साथ दूसरा आपको वो जो bitterness लगती है वो जो कड़वाहट लगती है जो strong feeling आती है वो सोड़े के साथ काफी जादा कम हो जाएगी तो चलिए इसका भी एक sip लेके देखते हैं Cheers बहुत जादा difference आ गया है टेस्ट में smokiness वगरा मुझे मिल रही है लेकिन टेस्ट में अब एक पंचीनेस आ गी है एक वो carbonated drink में जो होती है टेस्ट इसका भी काफी जादा लाजवाब है अगर आप जादा strong drinks नहीं पी सकते हैं तो आप हलका सा सोड़ा आप अपनी drink में add कर सकते हो तो दोस्तों ये तो थे कुछ तरीके जो मैं use करता हूँ मैं अपनी drink में पानी मिला के पीता हूँ अगर कभी कभी कुछ different try करना हो तो मैं उसमें soda भी add करके पीता हूँ आपका best way क्या है आप अपनी drink को कैसे पीते हो वो आप नीचे comment करके बता सकते हो एक चीज मैं आपके साथ clear कर देना चाता हूँ हर एक का अपना taste होता है हर एक का अपना palate होता है ये नहीं मतलब कि अगर मैंने बोल दिया कि इसमें आप soda डाल के पीओ या पानी डाल के पीओ वो बिल्कुल perfect way है मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ हर एक का अपना taste है जैसे आपको अच्छी लगती हो जैसे आपको suitable हो जैसे आपको suit करती हो आपके लिए वही best way है ये मेरे best way थे जिनके साथ मुझे अच्छी लगती है जिनके साथ मुझे मेरी drink suit करती है आपका क्या way है आपका क्या तरीका है आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो चल मिलेंगे नई वीडियो के साथ Till then cheers, पियो और जीओ